आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, PHYSICS और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
पुच्छल तारे की पूंछ सूर्य से दूर रहती है क्योंकि, है ना, विकल्प आपके सामने ये दिया गया है, ये हमारे पास में अ, ब, है ना, ये स दिया गया है और एक ये दिया गया है द। बच्चा जब भी हम लोग पुच्छल तारे की बात करते हैं तो पुच्छल तारा मतलब क्या होता है, धूमकेतु, धूमकेतु, है ना। यह है हमारे पास में पुच्छल तारा, या फिर हम लोग इसको बोलते हैं धूमकेतु, है ना, क्या बोलते हैं, धूमकेतु। अब क्या होता है कि जैसे कि ये यहाँ पर हमारे पास में सूर्य है, ठीक है ना, और जब यह सूर्य की तरफ में आता है तो क्या होता है बेटा, इस पर एक अपकेंद्रीय बल लगता है। कौन सा वाला बल, अपकेंद्रीय बल, है ना। सूर्य के जब ये चारों तरफ इस तरीके से ये जब घूमता है तो इस पर एक अपकेंद्रीय बल लगता है, जिसकी वजह से इसका कुछ द्रव्यमान जो है वो पीछे की तरफ में हटने लगता है, है ना, ऐसे करके। और चूंकि इसके अंदर आग लगी हुई रहती है तो ये क्या होता है, ये कुछ इस तरीके की शेप ले लेता है। तो ये वाली जो चीज़ होती है इसको हम लोग पूंछ बोलते हैं, और इसीलिए, और ये एक तारे की जैसे व्यवहार करता है, इसीलिए हम लोग इसको पुच्छल तारा भी कहते हैं। तो बेसिकली इसका कारण क्या है कि जब ये सूर्य के चारों तरफ परिक्रमा करता है तो अपकेंद्रीय बल के कारण क्या होता है बेटा, इसके कुछ द्रव्यमान जो है ना वो पीछे की तरफ में आ जाता है और वो जलता हुआ नजर आता है, जैसे कि हमारे पूंछ की तरह नजर आता है। तो इसकी वजह से यहाँ पर पूंछ दिखाई देती है। जो जिस इस यहाँ पर देखिए अ में दिया गया है कि जैसे ही तारा सूर्य के परितः घूमता है तो तारे का हल्का द्रव्यमान अपकेंद्रीय बल के कारण बाहर की ओर धकेल दिया जाता है। अ हमारा सही है। दूसरा, तारे का हल्का द्रव्यमान पूंछ की दिशा में स्थित किसी अन्य तारे द्वारा आकर्षित कर लिया जाता है। जी नहीं बेटा। सूर्य द्वारा उत्सर्जित विकिरण पुच्छल तारे पर विकिरण दाब लग... नहीं, ये वाला भी गलत है। और उसके बाद में जो हमारे पास में है कि पुच्छल तारे की पूंछ सदैव इसी ओर निर्दिष्ट होती है, कोई जरूरी नहीं है, ठीक है ना, तो ये भी गलत है। केवल और केवल अ हमारा सही है।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।